नमस्कार, मैं हूं गरिमा, स्वागत है आपका 9 Bharat Samachar में। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से।
Sponsored by Exclusio Acrylic. Innovate your living spaces. Nurani Libas. Ready-made textiles, stitching.
Israeli हवाई हमले के बाद गाजा में मेड इन इंडिया मिसाइल के अवशेष पाए गए। अजित पवार गुट के पाँच विधायक एनसीपी बैठक से अनुपस्थित, पक्ष बदलने के दावे। कर्नाटक मंत्री नागेंद्र ने एसटी फंड घोटाले पर इस्तीफा दिया। तेलंगाना में भूमि के बाजार मूल्य में 20 से 40 प्रतिशत की वृद्धि। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने मुकदमों की स्वीकार्यता पर फैसला सुरक्षित रखा।
Sponsored by Exclusio Acrylic. Innovate your living spaces. Nurani Libas. Ready-made textiles, stitching.
Nuseirat Gaza में एक यूएन संचालित स्कूल पर हालिया घातक इजरायली हमले ने चल रहे संघर्ष में भारतीय निर्मित सैन्य उपकरणों की भागीदारी को उजागर किया। इजरायली युद्धक विमानों द्वारा कैंप में एक यूएन शेल्टर पर गिराए गए मिसाइल के अवशेष पर मेड इन इंडिया का लेबल पाया गया, जिससे इस तबाही में भारतीय हथियार निर्माताओं की संभावित भागीदारी को लेकर चिंता बढ़ गई है। इस हमले के बाद एक वायरल वीडियो इंटरनेट पर सामने आई है, जिसमें नुसैरत गाजा में यूएन शेल्टर पर गिराए गए मिसाइल और इमारत में अवशेष दिखाए गए हैं, जिन पर मेड इन इंडिया का लेबल लगा है। कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने गुरुवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह पर सीधे स्टॉक मार्केट में हेरफेर करने का आरोप लगाया, जिससे चुनाव परिणामों के समय खुदरा निवेशकों को 30 लाख करोड़ का नुकसान हुआ। राहुल ने 1 जून को एग्जिट पोल और 4 जून को वास्तविक परिणामों के बीच बाजारों के व्यवहार और काल्पनिक एग्जिट पोल की जाँच के लिए संयुक्त संसदीय समिति जेपीसी की मांग की है। भाजपा ने राहुल के दावों को खारिज करने के लिए केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल को मैदान में उतारा, लेकिन उन्होंने इस विशिष्ट सवाल का जवाब नहीं दिया कि मोदी और शाह ने चुनाव अभियान के दौरान निवेश की सलाह क्यों दी थी।
टिप्पणी दी। प्रधानमंत्री ने दो तीन बार, चार बार देश को कहा कि स्टॉक मार्केट तेजी से आगे बढ़ने जा रही है। होम मिनिस्टर ने सीधा कहा कि चार जून को स्टॉक मार्केट आसमान में जाएगी, लोगों को खरीदना चाहिए। और यही मैसेज फाइनेंस मिनिस्टर ने दिया। फर्स्ट ये आज थोड़ा हम तो ये ये क्रोनोलॉजी है। अमित शाह कहते हैं buy shares before fourth June. 19 में नरेंद्र मोदी जी कहते हैं stock market will break records on June fourth. फिर 28 मई को रिपीट करते हैं। फर्स्ट जून मीडिया झूठे एग्जिट पोल रिलीज करती है। बीजेपी का ऑफिशियल जो इंटरनल सर्वे था वो उनको 220 सीट दे रहा था। तो ये इंफॉर्मेशन बीजेपी के लीडर्स के पास था। इंटेलिजेंस एजेंसीज ने 200 और 220 के बीच में सरकार को बताया था कि उनकी सीट्स आ रही हैं। थर्ड जून को स्टॉक मार्केट सारे रिकॉर्ड तोड़ देता है और 4 जून को खटाक से स्टॉक मार्केट अंडरग्राउंड चला जाता है।
महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री अजित पवार के नेतृत्व वाले राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी एनसीपी गुट के कम से कम पाँच विधायक मुंबई के एक पाँच सितारा होटल में आयोजित एक सभी विधायकों की बैठक में शामिल नहीं हुए। अजित पवार गुट की ये बैठक पार्टी के भीतर अंदरूनी कलह की खबरों के बाद बुलाई गई थी, जिसमें शरद पवार की गुट का दावा था कि कई विधायक उनसे संपर्क में हैं और वापसी पर विचार कर रहे हैं। दिन में पहले खबर आई थी कि अजित पवार गुट के कम से कम 10 से 15 विधायक शरद पवार की पार्टी के संपर्क में हैं। राजनीतिक निवास अधिकारियों के अनुसार दिल्ली के एलजीवी के सक्सेना ने संसद सुरक्षा उल्लंघन घटना में शामिल होने के आरोपियों के खिलाफ कठोर अवैध गतिविधियों निवारण अधिनियम के तहत छह व्यक्तियों को मुकदमा चलाने की मंजूरी दी। राजनिवास के अधिकारी ने गुरुवार को कहा 2001 के संसद हमले की वार्षिक यादी पर एक महत्वपूर्ण सुरक्षा उल्लंघन के दौरान दो व्यक्तियों ने लोकसभा के चैम्बर में सार्वजनिक गैलरी से कूदकर पीले रंग की धुआँ उत्पन्न करने वाले डिब्बे खोल दिए, जिससे 13 दिसंबर को सांसदों के बीच हड़कंप मच गया। जम्मू कश्मीर के बारामूला निर्वाचन क्षेत्र से लोकसभा चुनाव जीतने के बाद आतंकवाद वित्तपोषण के आरोपी इंजीनियर राशिद ने सांसद एमपी के रूप में शपथ लेने के लिए दिल्ली के पटियाला हाउस कोर्ट में अंतरिम जमानत की मांग की है। अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश एएसजे चंद्रजीत सिंह ने गुरुवार को मामले में राष्ट्रीय जाँच एजेंसी एनआईए की प्रतिक्रिया मांगी। मामले की अगली सुनवाई शुक्रवार को होगी।
कर्नाटक के अनुसूचित जनजाति कल्याण मंत्री बी नागेंद्र ने गुरुवार को राज्य द्वारा संचालित जनजातीय विकास निगम से निजी बैंक खातों में बड़ी राशि के अवैध हस्तांतरण के आरोपों के बाद अपने पद से इस्तीफा दिया। उन्होंने गुरुवार रात मुख्यमंत्री सिद्धारमैया को उप मुख्यमंत्री और राज्य कांग्रेस अध्यक्ष डी के शिवकुमार की उपस्थिति में अपना इस्तीफा सौंपा। मैं स्वेच्छा से मंत्री पद से इस्तीफा दे रहा हूँ। ये घटनाक्रम उस समय आया जब विपक्षी भारतीय जनता पार्टी के नेताओं का दबाव बढ़ रहा था, जिन्होंने गुरुवार को बेंगलुरु में उनके इस्तीफे की मांग को लेकर एक विरोध रैली भी आयोजित की थी। गुरुवार शाम को नामपल्ली में एक सोफा बनाने की इकाई में आग लग गई। इस घटना में कोई भी हताहत नहीं हुआ। पुलिस के अनुसार आग शाम पाँच बजे के करीब नामपल्ली के शुभानपुरा इलाके में स्थित सोफा बनाने की इकाई में लगी। आग को देखते ही स्थानीय निवासी अपने घरों से भाग गए, क्योंकि उन्हें आग के रिहायशी घरों तक फैलने का डर था। फायर अधिकारियों का संदेह है कि आग शॉर्ट सर्किट के कारण लगी हो सकती है। हालाँकि अधिकारी के सटीक कारण का पता लगाने की कोशिश की जा रही है। तेलंगाना सरकार स्थान और भूमि के प्रकार के अनुसार भूमि की बाजार मूल्य में 20 से 40 प्रतिशत की वृद्धि करने की योजना बना रही है। सरकार कृषि और गैर कृषि भूमि के लिए अलग अलग बाजार मूल्य निर्धारित करेगी। मुख्यमंत्री ए रेवंत रेड्डी अगले सप्ताह राजस्व विभाग के अधिकारियों के साथ प्रस्तावों पर चर्चा करने के लिए समीक्षा बैठक करेंगे। बाजार मूल्य बढ़ाकर राज्य सरकार इस वित्तीय वर्ष में संपत्ति पंजीकरण के माध्यम से बीस हजार करोड़ रुपए अर्जित करने की उम्मीद कर रही है। 2023-24 में राज्य सरकार ने मूल्य वृद्धि के माध्यम से चौदह हजार दो सौ पचानवे करोड़ रुपए अर्जित किए थे। तेलंगाना पुलिस ने हॉकआई ऐप के हैक होने और डेटा को ऑनलाइन बिक्री के लिए पोस्ट किए जाने के एक सप्ताह के बाद एक और पुलिस ऐप टीएससीओपी को हैकर्स ने निशाना बनाया। परिणाम स्वरूप पुलिस जानकारी अब ऑनलाइन फोरम पर बिक्री के लिए उपलब्ध है। टीएससीओपी ऐप को उसी स्रोत ने हैक किया है जिसने हैकवाई को हैक किया था। हैकर जैसे कि हॉकआई के साथ ऐप उपयोगकर्ता डेटा को ऑनलाइन फोरम पर 120 डॉलर में बेच रहे हैं। टीएससीओपी ऐप को 2018 में तेलंगाना पुलिस के आंतरिक उपयोग के लिए लॉन्च किया गया था। ऐप का मुख्य उद्देश्य पुलिस अधिकारियों को अपराधों को सुलझाने के लिए तत्काल जानकारी प्रदान करना था। कई लोग तेलंगाना पुलिस द्वारा उपयोगकर्ता डेटा को संभालने के तरीके की आलोचना कर रहे हैं, जबकि पुलिस विभाग इस पर चुप्पी साधे हैं। विभाग द्वारा कोई आधिकारिक जानकारी नहीं दी गई। सात जून को सुबह छह बजे से 24 घंटे के लिए शहर के कुछ हिस्सों में पेयजल आपूर्ति बाधित रहेगी, क्योंकि H M W S and S B Lingampalli और पाटनचेरू के पास स्थित पाइपलाइंस के लिए जंक्शन कार्य कर रहा है। आरसीपुरम, अशोकनगर, ज्योति नगर, चंदानगर, गंगाराम, मदीना गुड्डा, हफीज पेट, एसबीआई प्रशिक्षण केंद्र, बीएचईएल फैक्ट्री और आसपास के क्षेत्र प्रभावित होंगे।
दक्षिण पश्चिम मानसून ने गुरुवार को तेलंगाना में प्रवेश कर लिया, जिससे राज्य के कई हिस्सों में भीषण गर्मी और गंभीर जल संकट से राहत मिली। इसकी घोषणा करते हुए भारतीय मौसम विभाग आईएमडी ने कहा कि मानसून वर्तमान में दक्षिण और मध्य तेलंगाना में है और 10 जून तक पूरे राज्य को कवर कर लेगा। हैदराबाद में थोड़ी देर के लिए बारिश हुई, जिससे शहर भर में यातायात जाम हो गया। जीएचएमसी क्षेत्र में खैरताबाद में सबसे ज्यादा 32.8 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई। इसके बाद सिकंदराबाद में 30 मिलीमीटर बारिश हुई। नेहरू प्राणी उद्यान में टिकट की कीमतें बढ़ाई जाने के व्यापक आरोप के बाद अधिकारियों ने बुधवार 5 जून को कहा कि उन्होंने जांच की और पाया कि आरोप निराधार थे। इससे पहले एक्स पर एक पोस्ट वायरल हुई थी, जिसमें आरोप लगाया गया था कि नेहरू प्राणी उद्यान में एक सुरक्षा गार्ड आधिकारिक दर की तुलना में ज्यादा कीमत पर टिकट बेच रहा है। अधिकारियों ने वीडियो को भ्रामक बताया है। वीडियो में एक व्यक्ति टिकट काउंटर के पास एक महिला सुरक्षा गार्ड से बात करता दिखाई दे रहा है। हालांकि भुगतान किए जाने या ग्राहक को टिकट दिए जाने का कोई सबूत नहीं मिला। पोस्ट में दावा किया गया है कि हैदराबाद के नेहरू जूलॉजिकल पार्क में टिकट ब्लैक मार्केट कांड 5 जून 2024 को सत्तर रुपए के टिकट को सौ रुपए में बेचे जाने गया। अधिकारियों से तत्काल कार्यवाही करने का आग्रह किया गया।
यहाँ की एक एमपी एमएलए अदालत ने शुक्रवार को कांग्रेस नेता राहुल गांधी के खिलाफ 2018 के मानहानि मामले में सुनवाई 18 जून तक स्थगित की। ये मामला केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह पर कथित आपत्तिजनक टिप्पणियों को लेकर है। गांधी के वकील काशी प्रसाद शुक्ला ने बताया कि एक वकील के निधन के कारण शुक्रवार को अदालत में शोक सभा आयोजित की गई और सुनवाई 18 जून के लिए स्थगित की गई है। कांग्रेस नेता इस मानहानि मामले में फरवरी में अदालत में पेश हुए थे और उन्हें जमानत दी। भाजपा नेता विजय मिश्रा द्वारा गांधी के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई गई थी। पिछले दिसंबर में अदालत ने गांधी के खिलाफ वारंट जारी किया था। इसके बाद कांग्रेस नेता ने 20 फरवरी को अपनी भारत जोड़ो न्याय यात्रा को अमेठी में रोककर अदालत में पेश हुए और उन्हें जमानत दी गई। आरबीआई ने अपनी मौद्रिक नीति समीक्षा में शुक्रवार को प्रमुख ब्याज दरों को अपरिवर्तित रखा, क्योंकि वो आर्थिक विकास और मुद्रास्फीति को नियंत्रित रखने के लिए संतुलन बनाए रखना जारी रखता है। आरबीआई की मौद्रिक नीति समिति एमपीसी की बैठक में चार अनुपात दो बहुमत के साथ वर्तमान छह पॉइंट पाँच प्रतिशत रेपो दर पर कायम रहने का फैसला किया। बैठक के बाद आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास ने कहा कि आरबीआई गवर्नर ने विश्व संकट का पैटर्न जारी है, लेकिन भारत अपनी जनसांख्यिकी उत्पादकता और सही सरकारी नीतियों के आधार पर स्थायी उच्च विकास की ओर अग्रसर है। हालांकि हमें अस्थिर वैश्विक माहौल की पृष्ठभूमि में सतर्क रहने की आवश्यकता है।
And 7th June, after detailed assessment of the evolving macroeconomic and financial developments and the outlook, the MPC decided by a four is to two majority to keep the policy repo rate unchanged at 6.5%. Consequently, the standing deposit facility, that is SDF, rate remains at 6.25% and the marginal standing facility, that is MSF rate, and the bank rate at 6.75%.
इलाहाबाद हाईकोर्ट ने गुरुवार को मथुरा में कृष्ण जन्मभूमि शाही ईदगाह मस्जिद विवाद से संबंधित दायर मुकदमों की स्वीकार्यता को चुनौती देने वाली याचिका पर अपना फैसला सुरक्षित रख लिया। कई मुकदमे दायर किए गए, जिसमें कृष्ण जन्मभूमि मंदिर के पास स्थित शाही ईदगाह मस्जिद को हटाने की मांग की गई। वादियों का दावा है कि औरंगज़ेब काल की मस्जिद मंदिर के ध्वस्त होने के बाद बनाई गई थी। मस्जिद प्रबंधन समिति ने इन मुकदमों को चुनौती देते हुए अपनी याचिका दाखिल की।
Sponsored by Exclusio Acrylic. Innovate your living spaces. Nurani Libas. Ready made, textiles, stitching.
इजरायली हवाई हमले के बाद गाजा में मेड इन इंडिया मिसाइल के अवशेष पाए गए। अजित पवार गुट के पाँच विधायक एनसीपी बैठक से अनुपस्थित पक्ष बदलने के दावे। कर्नाटक मंत्री नागेंद्र ने एसटी फंड घोटाले पर इस्तीफा दिया। तेलंगाना में भूमि के बाज़ार मूल्य में 20 से 40 प्रतिशत की वृद्धि।
इलाहाबाद हाईकोर्ट ने मुकदमों की स्वीकार्यता पर फैसला सुरक्षित रखा।
Sponsored by Exclusio Acrylic. Innovate your living spaces. Nurani Libas. Ready made, textiles, stitching.
अभी के लिए इतना ही। लगातार खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।